नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में छः से आठ सप्ताह में आ सकती है कोरोना की तीसरी लहर। झारखंड में कोरोना वायरस की तीसरी लहर अगले छः से आठ सप्ताह के अंदर आ सकती है, ऐसा विशेषज्ञों ने अनुमान जताया है। इसे लेकर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि हमें कोरोना गाइडलाइन का सख्ती से पालन करना होगा। कोविड नाइन्टीन से बचाव के लिए वैक्सीन ले और दूसरों को भी इसके लिए प्रेरित करें। सीएम हेमंत सोरेन ने ट्वीट पर लिखा है कि साथियों, आज भले अपने राज्य में संक्रमित मरीजों की संख्या पूरे देश में सबसे कम है, भले ही हमारी रिकवरी रेट अंठानवे प्रतिशत से ज़्यादा है, पर खतरा अभी नहीं टला है। एक्सपर्ट के अनुसार छः से आठ सप्ताह में तीसरी लहर हमें परेशान कर सकती है। झारखंड में अभी नहीं होंगे पंचायत चुनाव, कार्यकाल छः महीने के लिए बढ़ेगा। झारखंड में त्रिस्तरीय पंचायतों के कार्यकाल को एक बार फिर छः महीने के लिए बढ़ाने को सरकार ने तैयारियां पूरी कर ली है। ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने संवाददाताओं से बात करते हुए कहा कि पंचायतों का कार्यकाल बढ़ाने के लिए सरकार शीघ्र ही अध्यादेश लाने जा रही है। मंत्री ने बताया कि दिसंबर 2020 में राज्य सरकार ने कोरोना संक्रमण काल के कारण चुनाव नहीं होने की स्थिति के आधार पर पंचायतों का कार्यकाल छः महीने के लिए बढ़ाने का निर्णय लिया था। यह अवधि 15 जुलाई को समाप्त हो रही है। एक बार फिर कोविड के कारण चुनाव नहीं हो पाया है। अब इसके कारण पंचायतों का विकास बाधित न हो और काम होता रहे, इसके लिए अध्यादेश लाना जरूरी है। झारखंड में जुलाई में रफ्तार पकड़ेगी वैक्सीनेशन, केंद्र ने आवंटित की 33 लाख डोज। झारखंड में अगले माह से कोरोना टीकाकरण की रफ्तार और तेज पकड़ेगी। हर दिन लगभग एक लाख लोगों को वैक्सीन लगेगी। ऐसा जुलाई माह में केंद्र सरकार से अधिक वैक्सीन मिलने से संभावना होगा। अगले माह केंद्र से तैंतीस लाख तेरह हज़ार पाँच सौ उनचास डोज वैक्सीन झारखंड को मिलेगी। बता दें, केंद्र सरकार ने झारखंड के लिए वैक्सीन आवंटित करते हुए इसकी जानकारी राज्य सरकार को उपलब्ध करा दी है। प्रसव पूर्व लिंग जांच कराने के खिलाफ झारखंड में दस दिनों तक सघन जांच अभियान। झारखंड में प्रसव पूर्व लिंग जांच तथा कन्या भ्रूण हत्या पर रोक लगाने के लिए अगले दस दिनों तक सघन जांच अभियान चलाया जाएगा। इस दौरान राज्य में संचालित सभी अल्ट्रासाउंड क्लिनिकों की जांच की जाएगी। बता दें, स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता के निर्देश पर स्वास्थ्य विभाग ने इसके लिए जिलों के लिए अलग अलग टीम गठित कर दी है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य अभियान झारखंड के अभियान निदेशक रविशंकर शुक्ला ने गठित सभी टीमों को सघन जांच कर 30 जून तक रिपोर्ट देने को कहा है।
21 जून अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस। 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है। बता दें, लॉकडाउन होने के कारण लगातार दूसरे वर्ष भी योग दिवस पर सार्वजनिक कार्यक्रम नहीं होंगे। योग संघ के जिला सचिव आकाश कुमार सेठ योग आसन से होने वाले लाभ के बारे में जानकारी देंगे। उन्होंने बताया कि वृक्षासन से बच्चों की लंबाई तेजी से बढ़ने के साथ साथ मन भी संतुलित रहता है एवं एकाग्रता बढ़ती है। लातेहार मुठभेड़ की जांच मानवाधिकार आयोग से कराने की मांग बीजेपी। भारतीय जनता पार्टी अनुसूचित जनजाति मोर्चा झारखंड प्रदेश के द्वारा एक उच्च स्तरीय जांच दल का गठन किया गया है। बता दें, यह जांच दल लातेहार में पुलिस मुठभेड़ में मारे गए युवक के परिजनों से मिला। बता दें, 12 जून 2021 को लातेहार जिला के गारू प्रखंड अंतर्गत पीरी गांव के टोला गैनाखड़ में एक निर्दोष ग्रामीण की पुलिस सुरक्षा बल झारखंड जगुआर के जवान के द्वारा फर्जी मुठभेड़ दिखाते हुए गोली मार कर नृशंस हत्या कर दी गई। इसकी जांच के लिए प्रदेश की टीम ने 19 जून 2021 को घटना स्थल का दौरा किया और पीड़ित परिवार सहित गांव वालों से मिलकर घटना की विस्तृत जानकारी प्राप्त की। जैक बोर्ड अंकों में गड़बड़ी रोकने को जैक स्कूलों में नियुक्त करेगा ऑब्जर्वर। झारखंड एकेडमिक काउंसिल यानी जैक दसवीं और बारहवीं का रिजल्ट तैयार करने की प्रक्रिया में लगा हुआ है और जैक इसके लिए हर जिले में ऑब्जर्वर को नियुक्त करेगा। ये ऑब्जर्वर स्कूलों में रिजल्ट की तैयारियों पर नजर रखेंगे। बता दें, दसवीं व बारहवीं दोनों के रिजल्ट में 20 अंक अतिरिक्त मूल्यांकन के होंगे। ये अंक स्कूल को ही देना है। शनिवार को जैक सचिव महीप कुमार सिंह के साथ सभी जिलों के जिला शिक्षा पदाधिकारी की ऑनलाइन बैठक हुई। सचिव ने डीईओ से कहा कि ऑब्जर्वर के लिए नाम जैक को भेजे। इसके बाद जैक डीईओ द्वारा भेजे गए नाम में से चयन करेंगे। रांची व खूंटी में लगेगा हॉकी का ब्लू एस्ट्रोटर्फ। झारखंड की दो बेटियों का ओलंपिक टीम में चयन का प्रभाव दिखने लगा है। बता दें, दोनों के चयन के एक दिन बाद ही खेल विभाग ने कई वर्षों से खराब पड़े रांची व खूंटी के ग्रीन एस्ट्रोटर्फ को बदलने का निर्णय लिया है। शनिवार को खेल निदेशक जीशान कमर की अध्यक्षता में हुई बैठक में मोराबादी स्थित जयपाल सिंह मुंडा स्टेडियम व खूंटी के एस्ट्रोटर्फ को जल्द बदलने का निर्णय लिया गया। दोनों ही जगहों पर पिछले कई वर्षों से एस्ट्रोटर्फ खराब है। झारखंड में ब्लैक फंगस का एक और मरीज, कुल 134। झारखंड में रविवार को ब्लैक फंगस का एक और मरीज मिला है। बता दें, राज्य में ब्लैक फंगस के कुल मरीजों की संख्या 134 हो गई है। इनमें इक्यासी मरीज में ब्लैक फंगस के लक्षण पाए गए हैं, जबकि तिरपन मरीज संदिग्ध हैं। स्वास्थ्य विभाग के नोडल पदाधिकारी सिद्धार्थ त्रिपाठी ने रविवार को प्रेस वार्ता में बताया कि ब्लैक फंगस से राज्य में अब तक 26 लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि 50 मरीज ठीक होकर अस्पताल से डिस्चार्ज हो चुके हैं।
झारखंड में एक सौ अड़तीस नए केस मिले हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या पाँच हज़ार निन्यानवे है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या पंद्रह सौ छियानवे है। भारत में बावन हज़ार नौ सौ छप्पन नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या छः लाख संतानवे हज़ार आठ सौ तिरानवे है। झारखंड में एक्टिव केस इस प्रकार हैं। रांची चार सौ नवासी, पूर्वी सिंहभूम एक सौ पचहत्तर, हजारीबाग एक सौ बीस, बोकारो छियालीस, धनबाद तिरासी, रामगढ़ एक, पश्चिमी सिंहभूम संतावन, कोडरमा पंद्रह, पलामू सत्ताईस, देवघर बयालीस, गुमला बहत्तर, गिरिडीह चालीस, खूंटी इकतालीस, लातेहार पच्चीस, सरायकेला खरसावां इक्यावन, सिमडेगा एक सौ तेरह, गढ़वा उनतीस, लोहरदगा उन्नीस, चतरा बासठ, गोड्डा सोलह, जामताड़ा अठारह, साहिबगंज अठारह, दुमका छत्तीस, पाकुड़ से एक मरीज एक्टिव हैं। सलाखों के पीछे हो भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष कांग्रेस। कांग्रेस के प्रदेश प्रवक्ता आलोक कुमार दुबे, लाल किशोरनाथ शाहदेव और डॉक्टर I S Gupta छोटू ने कहा है कि कोविड नाइन्टीन गाइडलाइन का उल्लंघन करने वाले प्रदेश भाजपा अध्यक्ष दीपक प्रकाश के खिलाफ प्राथमिकी ही दर्ज नहीं होनी चाहिए, बल्कि उन्हें और उनके सहयोगियों को सलाखों के पीछे होना चाहिए। उन्होंने कहा कि देश के पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव के दौरान जिस तरह से भाजपा के केंद्रीय नेतृत्व में घूम घूम कर सभी जगह कोरोना फैलाया, उसी तरह की कोशिश अब झारखंड में भाजपा नेताओं की ओर से की जा रही है। jharkhand police सर्विस एसोसिएशन की ऑनलाइन बैठक। jharkhand police service DSP association की ऑनलाइन बैठक रविवार को अध्यक्ष विजय आनंद कुजूर की अध्यक्षता में हुई। इस बैठक में डीएसपी स्तर के अधिकारियों की विभिन्न समस्याओं पर चर्चा हुई। इसमें समय से प्रमोशन, एसीआर, वर्दी भत्ता की मांग और विभिन्न कल्याणकारी मुद्दों पर बात हुई। हाल ही में कोरोना की वजह से हुए डीएसपी रविकांत भूषण के निधन के कारण उनके परिजनों को मिलने वाली सहायता पर भी बात की गई। निर्णय हुआ कि जल्द ही अगली बैठक का आयोजन किया जाएगा। कोविड ड्यूटी से हटाए जाएंगे हाई स्कूल और प्लस टू स्कूल के शिक्षक। राज्य के हाई और प्लस टू स्कूलों के शिक्षकों को कोविड ड्यूटी से मुक्त किया जाएगा। बता दें, मैट्रिक और इंटरमीडिएट का परीक्षा परिणाम तैयार करने को लेकर स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग यह कदम उठाने की तैयारी में है। मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षा परिणाम में झारखंड एकेडमिक काउंसिल 2020 में नौवीं और ग्यारहवीं की ओएमआर सीट पर हुई परीक्षा के आधार पर थ्योरी पेपर का अंक तय कर रहा है। वहीं हाई और प्लस टू स्कूल के छात्र छात्राओं का प्रैक्टिकल पूरा करने और इंटरनल असेसमेंट कर अंक देने की जिम्मेदारी दी जा रही है। बता दें, जैक की ओर से अगले एक दो दिनों में इसका गाइडलाइन भी जारी किया जाएगा और एक निश्चित समय सीमा निर्धारित की जाएगी।
चलती ट्रेन में चढ़ते वक्त दुर्घटना से बची महिला। रांची स्टेशन में नई दिल्ली रांची राजधानी स्पेशल ट्रेन की चपेट में आने से एक महिला रविवार की शाम को बच गई। बता दें, जब रांची स्टेशन से राजधानी एक्सप्रेस चलने लगी तो उसी समय चलती ट्रेन में महिला ने चढ़ने की कोशिश की, लेकिन वह सही रूप से चढ़ नहीं पाई और बीच में लटक गई। बता दें, इसी दौरान स्टेशन में तैनात आरपीएफ जवान विनोद कुमार मीना और अरविंद कुमार ने दौड़कर उसे ट्रेन के नीचे आने से बचा लिया। कृषि मंत्री ने किया अभ्यासम पुस्तक का विमोचन। कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता मंत्री बादल पत्रलेख ने रविवार को पार्टी कार्यालय में डॉक्टर अर्चना कुमारी और डॉक्टर परिणीति सिंह की योग से संबंधित लिखित पुस्तक अभ्यासम का विमोचन किया। इस मौके पर कृषि मंत्री ने कहा कि योग और प्राणायाम हमारे देश की पुरानी संस्कृति रही है। हमारी पुरानी व्यवस्था और परंपरा इस देश की योग रीढ़ रही है। दिल्ली दौर से रांची लौटे रामेश्वर उरांव। प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष सह राज्य के वित्त तथा खाद्य आपूर्ति रामेश्वर उरांव दिल्ली दौरे से रविवार को वापस रांची लौट आए। बता दें, रांची एयरपोर्ट पर प्रदेश प्रवक्ता आलोक कुमार दुबे, लाल किशोरनाथ शाहदेव और राजेश गुप्ता सहित अन्य पार्टी नेताओं ने उनका स्वागत किया। एयरपोर्ट पर पत्रकारों से बातचीत में रामेश्वर उरांव ने कहा कि मंत्रिमंडल का गठन और विभागों का बंटवारा मुख्यमंत्री का विशेषाधिकार है। मंत्रिमंडल विस्तार और फेरबदल की खबरों को लेकर पिछले चार पाँच दिनों में जितना पतंग उड़ाया गया, उसका वास्तविकता एवं सच्चाई से कोई लेना देना नहीं था। गोड्डा में महिला को एक ही दिन में दिया कोरोना का दो डोज। झारखंड के गोड्डा में एक महिला को एक ही दिन में कोरोना वैक्सीन का दो डोज दे दिया गया। दरअसल जब वैक्सीन के लिए लोगों को जागरूक किया जा रहा था, इसी बीच एएनएम ने 10 मिनट के अंतराल पर महिला को कोविड वैक्सीन का दो डोज दे दिया गया। घटना देवदा पंचायत भवन की है। बता दें, पीड़ित बुलबुल दत्त कोरोना वैक्सीन लेने गई थी, उसको एक डोज इंजेक्शन दिया गया और ऑब्जर्वेशन में बैठा दिया गया। थोड़ी देर में फिर से उसका नाम पुकारा गया। बता दें, महिला एएनएम के पास गई तो उसे फिर से वैक्सीन लगा दी गई। जैक बोर्ड 20 जुलाई तक रिजल्ट जारी। झारखंड में मैट्रिक व इंटरमीडिएट का रिजल्ट तैयार करने का फॉर्मूला तय होने के बाद झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक ने रिजल्ट प्रकाशित करने की तैयारी शुरू कर दी है। स्कूलों एवं कॉलेजों द्वारा विद्यार्थियों का इंटरनल असेसमेंट किया जा रहा है। इसका अंक अपलोड होते ही रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। बता दें, सब कुछ ठीक ठाक रहा तो 20 जुलाई तक रिजल्ट जारी हो सकता है। आपको बता दें कि मैट्रिक में चार लाख बत्तीस हज़ार एवं इंटरमीडिएट में तीन लाख इकतीस हज़ार छात्र।
झारखंड में 10 लाख पशुओं को लगी कम मानक वाली वैक्सीन, जांच में खुलासा। झारखंड में करीब 10 लाख पशुओं को कम मानक वाली वैक्सीन लगा दी गई है। जब वैक्सीन की गुणवत्ता की जांच की गई तो इसके सब स्टैंडर्ड होने का पता चला। इसके बाद भारत सरकार ने तत्काल प्रभाव से इसे रोकने का आदेश दे दिया। अब राज्य के जिलों में पड़ी शेष 10 लाख वैक्सीन वापस मंगाई जा रही है, जिन्हें नष्ट किया जाएगा। बता दें, झारखंड के 20 लाख पशुओं को वैक्सीन देने का लक्ष्य था। झारखंड के शिक्षक अपने गृह जिलों में करेंगे नौकरी। झारखंड के प्राथमिक से लेकर प्लस टू विद्यालय तक के शिक्षकों को अपने गृह जिले में नौकरी करने का अवसर मिलेगा। बता दें, सरकार इसके लिए शिक्षक स्थानांतरण नियमावली 2019 में संशोधन करने जा रही है। पिछली सरकार द्वारा बनाई गई इस नियमावली का शिक्षक संगठन शुरू से ही विरोध कर रहे थे। बता दें, स्कूली शिक्षा साक्षरता विभाग ने इसकी प्रक्रिया शुरू की है। नियमावली में संशोधन के लिए विभागीय सचिव द्वारा 10 सदस्यीय कमेटी का गठन किया गया है। कमेटी को दो माह के अंदर संशोधन के विभिन्न बिंदुओं पर अपनी रिपोर्ट देने को कहा गया है। धन्यवाद।